गाइडेंस प्रोग्राम, और्गनिजेशन ऑफ गाइडेंस प्रोग्राम एट स्कूल लेवल, नॉर्मल कॉश्चन अन्दा है, तो सब तो पहले, सबसे पहले डिफाइन करेंगे गाइडेंस प्रोग्राम को, गाइडेंस प्रोग्राम क्या है, पहले जो पिछले कॉश्चन म के personal development educational development and career development और इस development में कुछ challenges आएंगे normally decision लेना difficult होगा यह दोनों कामों के लिए कुछ sports कुछ help की जाती है तो यह help सारा साल कैसे करनी है वो कैसे किस steps में होगी जब वो steps को follow करते हैं तो guidance program हो गया जिसको implement करना है education में इन goals को achieve करने के लिए तो इसमें क्या है कि resources है support है challenge वही बाते जो repeat होनी है पहले वाली जो बोर्ड पर करके आया हो इसके key components कौन से हैं इसमें सारी counseling services है career exploration है planning करनी है academic help करनी बच्चों की personal development personal growth anxiety stress depression इन से बच्चों को निकालना adjustment करनी है मतलब सारा साल total program कैसे हो कि यह तीनों काम personal भी जा emotional भी जा social भी और career और academics सभी साथ साथ चलते रहें individual के भी और group के भी तो इसके लिए guidance program के लिए collaboration हर हालत में जुरूरी है किनके बीच stakeholders के टेक और कौन है जितने भी associates हैं member school के साथ वह heads भी है principal भी है teachers भी है students भी है उनके parents भी है और community के experts भी है और यह सारे मिलके stakeholders word में cover हो जाते हैं ठीक तो यह एकठे काम करते हैं वो न गोल जो पहले हमने की है उनको achieve करने के लिए हर गोल में success हासल करने के लिए तो guidance program को लागू करने के लिए कुछ prerequisites हैं दूसरी तरफ आप Hindi में जो जिन्होंने देखना है ऐसे देख सकते हैं यहां पर यह जो है पहला आगया sorry यहां से शुरू होता है यह यहां से नोट करेंगे मैं यहां पर थोड़ा रुक के फिर आगे ले जाओंगा pause करके यह देख सकते हूं यह है मार्ग दर्शन की पूरव अवशकताएं कौन सी हैं सबसे पहले अगर तीन पांच पांच यह रिक्वार्मेंट्स हैं नॉर्मली के एक guidance committee बनाई जाएगी guidance committee में minimum 7-8 member होंगे यह red color वाला आप ज्यादा note कर सकते हो और committee member में stakeholders होंगे मतलब कि उसमें एक parent भी हो सकते हैं दो teacher भी हो सकते हैं एक head भी हो सकता है दो students भी हो सकते हैं ऐसे मिलके यह committee बनाएगी और principal नॉर्मली chair बन बन जाता है दूसरी है budget budget allocation किसके लिए budget पैसे या funds चाहिए कि जो experts आएंगे उनको honorarium भी देना है speaker guest speaker आते हैं transportation for specialist है तो resources नए नए test चाहिए psychological test है literature चाहिए information occupation information different occupation के बारे में जो collect करनी है employability opportunity कितनी है उसकी eligibility यह ऐसी information सारी collect करनी है वो सारी collect करने के लिए literature जो चाहिए हो पैसे चाहिए उसके लिए infrastructure है guidance room है cell है equipped होगा यह नहीं है कि room है काफी है उसमें furniture है resources है material जो required है जो different information है occupational है personal है data keeping है वो सारा कुछ रखा जाएगा और parents and community engagement उनको सामिल साथ में किया जाएगा उनको information दी जाएगी उनके साथ session लिये जाएगे newsletter उनको distribute की जाती है outreach event है कि जहां तक पहुंचना difficult है वहां तक पहुंच के वहां community के member के साथ संपर्क करके अपने cell के साथ जोड़ना है तो यह pre requirements है fifth है briefing करनी सब को जो यह stakeholders है staff है students है उनको guidance program के objective बताने purpose बताने importance बतानी participation involved करनी success कैसे हासल करनी है success तक पहाम कैसे पहुंचेंगे यह सारा कुछ share करना तो यह prerequisite है यह अब लिख भी सकते हैं छोड़ भी सकते हैं नौर्मली यह point आप हर हालत में लिखोगे के steps कौन से हैं यहां पर हिंदी में साथ में दिखा रहा हूं के अवश्यक्ताइं कौन सी हैं यह पहला point है यह दूसरा budget वाला point आ गया यह तीसरा धांचा आ गया ती चौथा आ गया यह माता-पिता और समदाय जुडाव और पांच वह आ गया यह स्टाफ और शात्रे ब्रीफिंग हना उसको मैंने किया था नेक्स्ट है मार्ग दर्शन कार्यकरम के योजन के लिए कदम यहां पर underline आजेगी यहां लेकिन मैंने English में की हुई है तो first point है survey available for guidance service simple कि कौन सी services available already है जहां किस service की कमी है यह जानना है दूसरा यह ज्यादा important point नहीं है the most need assessment सबसे ज्यादा important point है दूसरा step आगया कि बच्चों की needs क्या है for example आप 10th के एक school में हो रूरल में है और रूरल में awareness कम है जन लड़कियों का school है आप assess करते हो कि लड़कियां कौन सी problem face करती है for example वो poverty period से निकल के जा रही है उनको personal hygiene और self management और उसकी जो sex education उसकी जरूरत हो सकती है subject selection की problem हो सकती है उनको occupation की unclarity हो सकती है उनको कोई adjustment problem हो सकती है तो यह वो problem सारी identify need कर लेनी कैसे करेंगे वो वो सर्वे करेंगे question हो सकते हैं के यह वाली problem यह problem है अब yes करो no करो ऐसे टिक करो और interview group interview हो सकती है अच्छा अपनी तीन problem major problem बताओ होना एक slip पर लिखके दो ऐसे कुछ भी consultation हो सकती है ऐसे जो है need assessment होगी यह सबसे ज्यादा जरूरी है वो जो information need की collection होगी उसी के base पर naturally मैं ऐसे guidance program नहीं बना दूँगा अगर need उनकी personal hygiene की है तो मैं उस पर जो है being a principle उस पर काम करूँगा अगर subject selection की है adjustment की है उसको मद्दे नजर रखते हुए purpose जो objective बनाऊंगा और resource available accordingly करूँगा तीसरा है कि यह अब जो कर लिया है उस पर staff का opinion लेना है उनसे discussion करनी है कि यह program को कैसे बैटर बनाया जा सकता है हमने यह need assess की है आप कोई add करना चाहते हो तो ऐसी बात होती है फिर है objective आप guidance program के बनाते हो उसमें क्या है कि improvement जैसे for example अगर वो था यह कि personal hygiene को लड़कियों को सक्स education के बारे में बताना है पर्सनल development है वह आ गया एक्स्प्रोरेशन है साथ में हिंदी वाले शायद मिस कर दिया साथ में बता दूं यह पहला point था सिवाओं का सर्वेक्शन यह सबसे ज्यादा जरूरी है जरूरतों की पहचाने तीसरा स्टाफ से राय करनी हना चौथा यह हो गया कारें का उदेश बनाना सिर्फ अप उदेश याद रुखो पांचवां हो गया यह जो है मार्क दर्शन सिवाओं के को कार्यों को निर कारियर एड्वाइजर की टीचर की अदर परसोनल की क्या-kya involvement होगी क्या-kya वह काम करेंगे फिर उनको ड्यूटी दे देनी के यार आपने यह करना है कौंसल का यह काम होगा टीचर का आपका काम है हैट का यह काम है यह ड्यूटी दे दी हाना यह साथ में हिंदी में बता इस मत्त को यह करवा जाएगा इस इस मंत में पटी मिला जाये बनाट क undoubtedly है का च्छोपे प्लैन और चार्ट बनते हैं TENTATIV प्लैन बनता है और इसके बाद अंधिव प्लैन के बाद यह है हमारे सबश esto ना चाहिए यह नों हम समझेंगे यह हम ब्लैना चाहिए ढहर है जिसमें डिटेल कितने समय में यह एडूकेशन दे दी जाएगी हना इंप्लिमेटेंशन कैसे करनी है रिसोर्स क्या-क्या चाहिए उनके लिए हना हुमन रिसोर्स फिनेंशल रिसोर्स भी मटीरियल रिसोर्स भी हना मैथड उनको एवेलुएट कैसे करना है कि बच्चियों को पता चल गया है सब्जेक्ट सेलेक्शन की जो नौलज उनको गेन उनने कर लिया एंशोर करना एवेलुएट करना तो यह ब्रॉड जो है प्लैनिंग है जो जिसको टेंटेटिव चार्ट और बोलते हैं सब्साइडरी जो है वो रोल निश्चित करना है अच्छा इसमें क्या के शामिल है कि इंडिविजूल कॉंसलिंग सेशन शामिल है ग्रूप वर्क्शॉप है केरियर एक्स्प्लोरेशन इवंट्स है एकडमिक स्पोर्स प्रोग्रम है यह एक्जम्पल आप दे सकते हो अच्छा इस आपकी यह ड्यूटी है आपको लगेगा पहले भी यह पॉइंट आया पहले सिर्फ यह निश्चित किया गया था कि इन इनको यह डिसीजन हो रहे थे यहां पर रिटन ड्यूटी लग गई है उनके सिगनेचर कराई जाते हैं तांकि उसको क्लियर हो जाए कि म तेरा यह रोल है मैं मिस नहीं करता अगर किया तो सिगनेचर किये हुए हैं ऐसे इसको टोटली फॉर्मल बना देना है रोल्स एंड रिस्पॉंसिबिलिटी और गाइडेंस कॉंसलर कॉंसलर कॉडिनेटर एड्मिनेटर स्पोर्स यह चार-पांच नाम याद रखने है कि ग साइडरी टा चार्ट बनता है नेक्स्ट है तैंथ हिंदी वाले यहां पर करबा देते हैं यह हो गए वारशेक यूजना और उसके बार अस &य और यह रहा 9 नैस सहायक चारट यह सहायक चार्ट है और इसके बाद यहां पर 10th कार नवे पता नहीं क्या है भी हिंदी इंग्लिश में देख लेते हैं यह रहा इंप्लिमेंटेशन अब जो सारी उपर प्लैनिंग की है उसको एक्जीट क्यूट करा लागू कर देना है अब वह प्रोग्राम करने शुरू हो हो गया है मतलब activity number one two three अब हो रही है उनको लागू कर रहे हैं हर दिन लागू कर रहे हैं जो जो जहां जहां प्लैन की थी नेक्स्ट क्या है पॉइंट के monitor जहां evaluate रोज करना है रोज देखना है कि हमने क्या गलतियां की क्या अचीव किया उसको record में रखना है यहां हिंदी में भी साथ में देख सकते हो यह दस हो गया ग्यारमा यह हो गया निग्राणी जहां मुलंकन करना बारमा हो गया नरंतर सुधार continue efforts अब यह नहीं है यह मुलंकन का ही नेक्स्ट जो है continuity है regular review करना और refine करना guidance program को के जो feedback आ रही है उसमें यह गलतियां की है अब गलतियां की है तो उसको सुधारना कैसी है उसी का next point बन गया हना evaluation की जो findings होंगी उसके उनसार जो है जहां बचों की नई needs सामने आई है उसके उनसार guiding program को थोड़ा थोड़ा change करते रहना next है staff training यह professional development तो नई skills और knowledge से introduce करवाते रहना for example counselor है counselor के साथ कुछ teachers है तो experts बाहर से आते हैं workshop लगा नए profession है नए तरह से ऐसे adjustment को better किया जा सकता है वगारा नए test है यह लगाए जा सकते हैं ऐसी बाते हैं जो उनको professional development करनी है यह रहा आपका निरंतर और तेर्मा रहा विवसाइक विवकास अभी जो बात की है सहयोग और सांजेदारी तो यह common point है हर जगा आएगा जहां सहयो के नाम लेने हैं जैसे आगया teacher आगया counselor आगया experts आगये हना तो यहां पर क्या है कि organizational क्योंकि external organization जैसे industry है उनके साथ भी collaboration करनी है जहां उन्होंने जॉब लेने जाना है जॉब वाली information जहां से मिलनी है उनसे भी सांज पैदा करनी है हना business है colleague है university higher education से सांज पैदा करनी है य communication and engagement तो यह communication किसके साथ करना है जो stakeholders है बच्चे हैं उनकी parents के साथ है लगातार update रहना है बाते करती रहने है यह update वो mobile से online हाना जो email है जो भी अब जो अपना online system है उससे यह possible है teachers है colleagues है दूसरे schools के teacher है इनसे एक web बनाकर रखना यह communication लगातार बने रहेगा कि resources है events से यह करवाई जा रही है अचा documentation जो भी कर रहे हैं उसकी recording करनी है कि यह activity हो गई है इसके यह achievement रही है और यह इसमें जो है कमिया रही है next है last point documentation and reporting तो program की total activities की outcome results क्या रहे हैं कितना खर्चा आया है यह बातें सब लिखके systematically रखनी है तो यह ऐसे guidance program आप organize करते हो कर सकते हो तो यह steps आपने लिखने हैं हिंदी में आपने यह करना है यहां तक thank you dr. तीर सिंग लाट वर्ट चलाए